Hello guys, आज मैं स्किन hydratingtoner शेयर कर रही हूँ। टोनर स्किन को हाइड्रेटेड रखता है और हमारे ओपन पोर्स को मिनिमाइज़ करता है और स्किन को डल होने से बचाता है। इसके लिए मैंने दो चम्मच खीरे का रस लिया है, जो कि खीरे को ग्राइंड करके हम निकाल सकते हैं। खीरा स्किन को हाइड्रेट करता है और एक्ने वाली स्किन के लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये हमारी आँखों की पफीनेस को भी कम करता है। खीरे का रस अपने आप में एक कंप्लीट टोनर का काम करता है। सर्दियों में हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, जिससे हमारी स्किन पर फाइन फाइन लाइंस और रिंकल आने की संभावना बढ़ जाती है। तो इसके लिए हमें एक ऐसे टोनर की ज़रूरत होती है जो हमारे स्किन को हाइड्रेट रखे। तो आप इसे भी अपने चेहरे पर लगा सकती हैं। अब मैं इसमें दो चम्मच रोज़ वाटर ऐड करूँगी। रोज़ वाटर हमारी स्किन को रिवाइटलाइज करता है और ड्राइनेस को दूर करता है, स्किन को मॉइस्चराइज करता है और हमें ओपन पोर्स की प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाता है। जिन लोगों को ओपन पोर्स की प्रॉब्लम ज़्यादा है वो लोग रोज़ वाटर का इस्तेमाल डेली रूटीन में करें, जिससे उन्हें काफ़ी फ़ायदा होगा। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी चार से पाँच बूंदें ऑलिव ऑयल की। ऑलिव ऑयल स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो स्किन को डीप मॉइस्चराइज़ करते हैं। जिन्हें एक्सट्रीम ड्राइनेस की प्रॉब्लम है वो इसे ज़रूर ट्राई करें। अब विटामिन ई का एक कैप्सूल मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। विटामिन ई में मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टी होती है जो हमारी स्किन को नरिश करती है। तो इसको अच्छे से इसमें से निकाल लें। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच नींबू का रस। स्किन को ब्राइट बनाता है और साथ ही साथ स्किन को ग्लोइंग भी बनाता है और ये एक्ने स्कार्स को लाइट करता है। तो इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे और ये हमारा एक अच्छा hydratingtoner हमारा तैयार हो चुका है। तो आपके पास कोई स्प्रे वाली बोतल अगर खाली है तो आप ये उसमें डाल लें। मैं इसे ही अपने डेली रूटीन में यूज़ कर रही हूँ काफ़ी टाइम से और इसके यूज़ करने के बाद मुझे अपनी स्किन में काफ़ी चेंज लगा है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको ये कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक एंड शेयर कीजिएगा।